पूज्य भाई श्री, एक और साधिका बहन का प्रश्न है, कथा हमें क्यों सुननी चाहिए? मैं कथा में तो बैठती हूँ पर नई हूँ और मुझे कम समझ आता है, ऐसे में मुझे क्या करना चाहिए? तो ये प्रश्न हम आपके चरणों में रखते हैं।
सदा सेवन करो कथा का। सदा सेव्या सदा सेव्या श्रीमद् भागवती कथा। आ, स्कूल में जब बच्चे को ले जाया जाता है तो बिल्कुल नया ही होता है वो। बच्चे के लिए स्कूल नया है और स्कूल के लिए वो बच्चा नया है, तो कुछ समझ में नहीं आता स्वाभाविक रूप से। लेकिन उपाय क्या है कि रेगुलर अटेंड करे स्कूल। हाँ, और रेगुलर अटेंड करे वो, नियमित रूप से वो यदि विद्यालय में जाएगा, पढ़ेगा, ध्यान से जो समझाया जाता है, सिखाया जाता है, वो सीखेगा, समझेगा। जहाँ समझ नहीं आए वहाँ प्रश्न पूछेगा, तो धीरे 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 उसकी रुचि भी पढ़ाई में बढ़ने लगेगी और साथ साथ सब समझ में भी आने लगेगा। तो कथा में आप नए नए आए हैं, आपका स्वागत। आप पहुँचे हैं, आपके सद्भाग्य की भी हम प्रशंसा करते हैं कि आपकी रुचि सत्संग में बनने लगी है। बस सत्संग का सातत्य रखें हम लोग, धीरे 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 सब बातें समझ में भी आएगी और साथ साथ सत्संग में आपकी अभिरुचि भी बढ़ती रहेगी। ये दोनों चीज़ें साइमल्टेनियसली जाती है। सत्संग में रुचि बढ़ती है, रुचि के बढ़ने से सातत्य, सातत्य रहने से रुचि का बढ़ना, और इस सातत्य से और इस रुचि के चलते चलते सत्संग में प्रीति भी बहुत बढ़ने लगती है। तो दूसरी रति मम कथा प्रसंगा, वो चीज जो रामचरितमानस में भगवान राम ने नवधा भक्ति में कहा है शबरी जी को, प्रथम भक्ति संतन कर संगा और दूसरी रति मम कथा प्रसंगा। ये रति कहते हैं दिनों दिन बढ़ती रहने वाली प्रीति को। तो सातत्य रहे ये बहुत आवश्यक है। इसलिए जहाँ जहाँ रामचरितमानस में भी सत्संग शब्द आया, सत्संग करने की बात आई, तो सत्संग के साथ सदा शब्द को जोड़ा गया है। दीप शिखा सम जुबति तन मन जनि हो सि पतंग, भजहि राम तज काम मद करहि सदा सत्संग। बार बार बर मागऊं हर्ष देहु श्री रंग, पद सरोज अनपायनी भक्ति और सदा सत्संग। भागवत में भी सदा सेव्या सदा सेव्या श्रीमद् भागवती कथा। आ, तो इसका सातत्य बहुत आवश्यक है। भगवान करें आपका सातत्य बना रहे और उससे आपकी रुचि बढ़ेगी, रुचि बढ़ती रहेगी, उससे सातत्य बना रहेगा और इस तरह से धीरे धीरे सारी बातें समझ में आने लगेंगी और जैसे जैसे बातें समझ में आने लगेंगी आप और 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 स्वाध्याय करने के लिए प्रेरित होंगे और फिर सब बढ़त बढ़त बढ़ जाए।
दिल्ली वाले खुशबू बहन गोयल, उनका यह है, उनकी जिज्ञासा है, जब हम सत्संग करते हैं या कोई और शास्त्र पढ़ते हैं तो हम बहुत धर्म में मानते हैं और रिलीजियस है, ये सोच के भी मन में घमंड आ जाता है, ऐसे में क्या करें?
शायद दूसरे ढंग से, लेकिन इस प्रश्न का उत्तर इसके पहले वाले सत्रों में दिया गया है कि घमंड अहंकार से बचने के लिए क्या करना चाहिए। यदि सावधान हम नहीं रहे, प्रत्येक दुर्गुण को जीतने के लिए एक सद्गुण है, लेकिन याद रहे कि सद्गुण भी बंधन तो है ही है, और ज़्यादा खतरा इसलिए है कि ये सारे सद्गुण मिलकर के एक बहुत बड़े दुर्गुण को जन्म देते हैं जिसका नाम है अहंकार। ज्ञान अच्छी बात है, लेकिन मेरे जैसा ज्ञानी कोई नहीं, ऐसा अभिमान। उदारता बहुत अच्छी चीज़ है, दानी होना बहुत अच्छी बात है, लेकिन मेरे जैसा उदार कोई नहीं, मेरे जैसा दानी कोई नहीं, मेरे जैसा त्यागी कोई नहीं, मेरे जैसा तपस्वी कोई नहीं, मेरे जैसा भक्त नहीं। ये घमंड, ये अहंकार, यहाँ तक कि कभी-कभी अपनी सरलता का भी अपने को अभिमान हो जाता है कि मेरे जैसा सीधा आदमी आपको संसार में मिलेगा नहीं। तब हम भूल जाते हैं कि वहीं पर हम टेढ़े हैं। <laughs> जब हम सरलता का ऐसा अभिमान करते हैं तो इससे बचना चाहिए कि सद्गुणों का अभिमान सबसे बड़ा दुर्गुण है। और ये चर्चा करी थी हमने, मुझे याद आ रहा है कि वो अभिमान फिर उन सारे सद्गुणों को खा जाता है। फिर लोगों को आपके सद्गुण नहीं दिखते, आ, वो जो दुर्गुण है सबसे बड़ा, जो सद्गुणों से ही पैदा हुआ है, जिसका नाम है घमंड, जिसका नाम है अहंकार, वही दिखेगा लोगों को कि ज्ञानी है लेकिन उनको अपने पांडित्य का बहुत अभिमान है, तपस्वी है लेकिन उनको अपने तप का बड़ा अभिमान है।
तो वही वाला दृष्टांत तब भी हम शायद हमने देखा था कि छः कटोरी खीर खाने के बाद दो कच्चे लहसुन की दो कच्ची कली चबा लो तो डकार लहसुन की आएगी, खीर की नहीं। तो फिर वो अहंकार सद्गुणों को ही खा जाता है। और उसको समझने के लिए रामचरितमानस में जो युद्ध हो रहा है लंका कांड में भगवान श्री राम का, तो जब कुंभकर्ण के साथ युद्ध हो रहा है तो कुंभकर्ण अहंकार का प्रतीक है। मोह दशमौली तदभ्रात अहंकार पाकार जित काम विश्राम हरि, ये हमने चर्चा करी थी। तो ये केवल स्मरण दिला रहा हूँ, आप पीछे वाले सत्रों में जा कर के देख सकते हैं। आ, तो जो बानर और भालू है भगवान श्री राम की सेना में, वो सद्गुणों का प्रतीक है। देवता बानर भालू बन करके आए, देव सद्गुणों का प्रतीक है। तो जब वो लड़ने आए अभिमान से कि भाई ये कौन आ रहा है, बोले कुंभकर्ण आवतरण धीरा, और सब दौड़े, मारो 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 इसको। अब अभिमान को मारने के लिए जब अभिमान से दौड़ोगे तो अभिमान से अभिमान मरता नहीं और पुष्ट होता है। तो ये पूज्य पंडित प्रवर श्री रामकिंकर जी महाराज का बड़ा चिंतन है सुंदर आ, मानस मंथन में। आ पूज्य पंडित जी ने जो मंथन किया है रामचरितमानस का, अद्भुत अद्भुत। हमारे ऊपर अनुग्रह करके प्रत्यक्ष सुनाने के लिए आए थे। एक दो बार हमको ये अवसर मिला और लास्ट ऋषिकेश में फिर मेरे ख्याल से आठ नौ दिन पूज्य पंडित प्रवर रामकिंकर जी महाराज और पूज्य मामा जी, ये दोनों महापुरुष वहाँ ऋषिकेश में परमार्थ में बड़ा अनुग्रह किए। तो सामने बैठ करके श्रवण करने का लाभ मिला। पूज्य पंडित जी को सांदीपनी में वे पधारे ऐसी भावना थी, लेकिन उसके पहले उनका शरीर शांत हो गया। तो ये पूज्य पंडित जी महाराज का बड़ा अद्भुत मंथन और चिंतन है कि मुख्य तीन योद्धा है, रावण, कुंभकर्ण और मेघनाद, और तीनों की युद्ध करने की जो पद्धति है अलग-अलग है।
रावण मारता है, खत्म करता है शत्रु। मेघनाद बांधता है और कुंभकर्ण खाता है। कोटि कोटि कपि धरि धरि खाही। तो मेघनाद काम है, देखो काम बांधेगा, कोई भी कामना आपको बांधेगी। रावण मोह है, मोह मारता है, और कुंभकर्ण अहंकार है, वो अहंकार खाता है। किसको खाता है? सद्गुणों को। तो बड़ी सुंदर कथा है उसमें कि सुग्रीव भी अभिमान से लड़ने के लिए गया कुंभकर्ण के साथ। तो जब कुंभकर्ण ने देखा सुग्रीव को तो कहते हैं कि उसको खाया नहीं, उसको पकड़ करके अपनी बगल में दबाया। बोले क्यों? पंडित जी महाराज बड़ा सुंदर कहते हैं कि सुग्रीव को देख करके कुंभकर्ण को याद आया कि इसके भाई ने मेरे भाई को बगल में दबाया था, वाली ने रावण को बगल में दबाया था, तो मैं बदला लूं, अब मैं तुझको बगल में दबा के रखूंगा। तो सुग्रीव को बगल में दबाया। अब जब बगल में दब गया तो सुग्रीव को थोड़ी अकल आई कि जरा जल्दबाजी कर दी हमने इसके साथ टकराने में, तो अब इसकी पकड़ से छूटने के लिए क्या किया जाए। अब देखो ये बात महत्वपूर्ण है यहाँ पर, लाली आप सुनो आपका जवाब, ये बात महत्वपूर्ण है कि इसके साथ बहुत ज़्यादा टकराव टकराएगा तो तो छूटने वाला है नहीं। तो उसने क्या किया, था बगल में, तो बोले निबु की गए ते ही मृतक प्रतीति, जैसे मर गया हो, ना हिले ना डुले, निबु की गए, कोकड़ो वળી गयो, संकोचाई गयो, ना हले ना डुले। अब कोकड़ो वળી गयो, इसका हिंदी कर लेना आप। <laughs> निबुकी गया जैसे कोई मुर्दा हो। हाँ, तो थोड़ी देर के बाद जब ये हिलता डुलता नहीं था तो कुंभकर्ण के मन में ये आया कि मर तो नहीं गया, मैंने ज्यादा तो नहीं दबा दिया।
मृतक प्रतीति, ना हिले ना डुले। तो उसने हाथ ऊपर किया कुंभकर्ण ने, और ये गिरा नीचे सुग्रीव। जैसे ही गिरा और तुरंत छलांग लगा के भागा वहाँ से, और भागकर कहाँ गया? भगवान श्री राम की शरण में। बचाओ बचाओ बचाओ। अहंकार से, घमंड से बचने का यही उपाय है। एक तो अहंकार के सामने अहंकार पूर्वक मत टकराओ, अंधकार पर अंधकार से विजय प्राप्त नहीं हो सकती। दूसरी बात कि वहाँ जैसे मर गए हो, मृत हो, उस तरह से ही व्यवहार करो, मतलब अभिमान को समाप्त कर दो। और फिर जब वो मैं नहीं रहेगा तो अभिमान पकड़ेगा किसको? भाग कर वो भगवान श्री राम की शरण में, और तब भगवान श्री राम आगे बढ़े। अब राम को आगे रख करके और सुग्रीवादी सब भालू कपि पीछे रह करके फिर टकराए कुंभकर्ण से, और तब कुंभकर्ण पर विजय प्राप्त करी भगवान श्री राम ने कुंभकर्ण का उद्धार किया। यह है कथा। तो सदगुरु की शरण में जाना चाहिए, प्रभु का शरणागत बन करके रहना चाहिए। यही घमंड और अहंकार से बचने का श्रीमद् भागवत में भी आया है कि भाई दंभ से यदि बचना है तो महापुरुषों के सानिध्य में रहो। तो ये दंभ है, अभिमान है, ये सारे दुर्गुण साधक को बहुत परेशान करते हैं, और इसलिए जो सतत जागृत है साधना में, किसी न किसी सदगुरु संत, किसी महापुरुष की शरण में हम रहते हैं, लगातार स्वाध्याय सत्संग ये करते रहते हैं, जागृत रहते हैं। और जब जब ये दुर्गुण हमें परेशान करते हैं तो बिल्कुल दीनतापूर्वक, निमुखी गए का मतलब है दीनतापूर्वक हम प्रभु की शरण में जाते हैं, और तब निश्चित रूप से परमात्मा हमारी रक्षा करते हैं। नारायण।
जैसे भूख से छूटने की कोशिश करते हो कि नहीं, निर्धनता से मुक्त होने की कोशिश करते हो कि नहीं, इस प्रकार से संसार से छूटने की इच्छा करना। वास्तव में, वास्तव में बंधन है ही नहीं। लेकिन शुरुआत में वो मुमुक्षा चाहिए, बंधन का अनुभव, ये बंधन माना हुआ है, वास्तविक नहीं है। तुलसीदास जी ने कहा, जड़ चेतन ही ग्रंथि परि गई, जड़ चेतन ही ग्रंथि परि गई, यद्यपि मृषा छूटत कठिनई। चैतन्य जीव ने जड़ शरीर में ममता कर ली, ये मेरा है, उसके प्रति आसक्ति हो गई। जड़ चेतन में एक ગ્રંથિ। લગ્ન કરાવે ત્યારે છેડાછેડી બાંધે છે ને, અને છેડાછેડી બાંધે એટલે પછી પાકું થાય કે આ મારી ઘરવાળી ને આ મારો ઘરવાળો, મારો મારું, तो ये मेरा शरीर है। वैसे देखा जाए तो ये सारा संसार ही है, पति हो, पत्नी हो, पुत्र हो, माँ बाप हो, गुरु हो, शिष्य हो, भाई हो, बंधु हो, वो कोई वास्तविक तो है नहीं संबंध। आज ये बाप थे, इसके पहले न जाने कितने माँ बाप से तुम पैदा हो चुके हो, तुम स्वयं न जाने कितने माँ बाप कितनी बार बन चुके हो। ये राजा चित्रकेतु की कथा में आता है श्रीमद् भागवत में, वृत्रासुर के पूर्व जन्म की जो बात। न जाने कितने जन्म बीत चुके हैं हमारे, सब नाटक, लेकिन वो आसक्ति छूटती नहीं, नींद हमारी खुलती नहीं। जड़ चेतन ही ग्रंथि परी गई यद्यपि मृषा, हकीकत में तो वो ग्रंथि मृषा है, लेकिन छूटत કઠિન નહીં। એક માણસ છે ને રોજ એના ગધેડાને લઈ જાય, પછી એના પગમાં ઓલું ડામણું ડામણું બાંધે, इसके पाँव में रस्सी, और फिर एक खूंटा जमीन में गाड़ कर उसके साथ वो रस्सी बांध देता था। તો ગધેડું સમજી જાય કે આપણે બંધાઈ ગયા।
પછી ન હલે કે ન ચલે. એક દી ઓલો ડામણું જ ભૂલી ગયો, ઓલી રસી ભૂલી ગયો. એ આવ્યો ત્યારે ખબર પડી, ઓલા આમ જોયું કે રસી નથી. પણ એણે શું કર્યું, ગધેડાને ત્યાં રોજની જેમ ઊભું રાખ્યું ને પછી એના પગની આજુબાજુ આમ કર્યું એણે, રોજ જેમ કરતો ને બાંધવાની સ્ટાઇલ, અને પછી ઓલા ખીલાની આજુબાજુ ગધેડું સમજી ગયું કે આપણે રોજની જેમ જ છે, બંધાયેલા. અભ્યાસ થઈ ગયો ને ગધેડાને. તે બોલો વગર રસીએ બંધાઈ ગયું. ઓલો હાંજના પાછો આવ્યો તો ન્યા જ હતું. बंधन था ही नहीं, लेकिन वो बंधन अनुभव कर रहा है, वो गधा कहीं गया नहीं। जड़ चेतन ही ग्रंथि पर गई, जदपि मृषा छूटत कठिन। क्या माया है। देखते हैं न शरीर हमारा है, न शरीर से संबंध जिनके साथ है वो हमारा। आदमी अकेला ही जाता है, अकेले ही जाना पड़ता है। न शरीर से जो कमाया है इस संसार में कर्म मेहनत पुरुषार्थ कर करके वो हमारा है, कुछ भी साथ नहीं चलता। हम सब जानते हैं, देख रहे हैं। इसके लिए कोई कथाओं में जाकर कथा सुनने की आवश्यकता ये बात नहीं, हम सभी देख रहे हैं अपनी आंखों से। कईयों को मरते देखा है, कुछ साथ लेकर नहीं जाते देखा है, सब छूट जाता है। लेकिन फिर भी नहीं छूटती आसक्ति, नहीं छूटती वो ममता। तो वो वाली मुमुक्षा बहुत दुर्लभ है, आद्य शंकराचार्य कहते हैं मुमुक्षुत्वम। तो वैसे तो बंधन है ही नहीं, इसलिए कहते हैं मुक्ति वो कोई लेने की, देने की, मांगने की चीज नहीं है। वास्तव में मैं मुक्त ही हूं, ये भान ज्ञान अनुभव जिस समय हो गया, मुक्त।
फिर से एक बार, सदा मे समत्वं न मुक्तिर्न बंधः, सदा मे समत्वं न मुक्तिर्न बंधः, चिदानंद रूपः शिवोऽहं शिवोऽहं, चिदानंद रूपः शिवोऽहं शिवोऽहं। निर्विकल्पो निराकार रूपो अहं निर्विकल्पो निराकार रूपो विभुर्व्याप्य सर्वत्र सर्वेन्द्रियाणां विभुर्व्याप्य सर्वत्र सर्वेन्द्रियाणां। सदा मे समत्वं न मुक्तिर्न बन्धः, सदा मे समत्वं
न मुक्तिर्न बन्धः।
चिदानन्दरूपः शिवोऽहं शिवोऽहं।
चिदानन्दरूप शिवोऽहं शिवोऽहम्।
चिदानन्दरूपः शिवोऽहं शिवोऽहं।
चिदानन्दरूप शिवोऽहं शिवोऽहम्।
ये हम कह लेते हैं, ये बात हम सुन लेते हैं, बुद्धि में बैठ भी जाती है, लेकिन फिर भी अनुभूति में नहीं आती। ये इतना सरल नहीं है, अनुभूति इतनी सरल नहीं है। इसलिए मुमुक्षा के बाद महापुरुष संश्रय। આ ડ્રાઇવિંગનું શીખવાનું હોય तो वो वाली जो परीक्षा है वो आप दे सकते हैं, अच्छे अंक से पास हो जाएंगे, लेकिन मोटर कार चलाना ही नहीं जानते, प्रैक्टिस ही नहीं करी, तब जाकर उसमें पास करो तो ड्राइविंग लाइसेंस मिलेगा ना। स्विमिंग की बुक पढ़ पढ़ करके आप थियोरेटिकल परीक्षा में बहुत अच्छे अंक से विथ डिस्टिंक्शन मार्क्स आप पास हो सकते हैं, लेकिन पता तो तब चलता है कि जब आपको पानी में धक्का मारा जाए, धक्का दिया जाए। गहरे पानी में धक्का देने के बाद क्या स्थिति होती है। और मजे की बात, एक बार तैरना जो सीख लिया, एक बार जो साइकिल चलाना सीख लिया, फिर चाहे कितने वर्ष पर्यंत तैरने या साइकिल चलाने का मौका अवसर न मिला हो, लेकिन अचानक से उस आदमी को कोई पानी में फिर धक्का दे दे, डूबेगा नहीं, वो तरना भूलता नहीं। चलना एक बार हमने संतुलन साध लिया, फिर भूलते नहीं। साइकिल चलाने में संतुलन साधना है, हम भूलते नहीं। फिर मैंने कई सालों से साइकिल नहीं चलाई है, लेकिन मैं चलाना सीखा हूं। कई साल से नहीं चलाई थी, इस लॉकडाउन में फिर मैंने शुरू किया। હાવ એકલો હતા ને અમે, નિરાત હતી. નહીં પાછા અમારે તો મુશ્કેલી ને કે સાયકલ લઈને નીકળીએ તો વાહે ગામ વાહે થાય, ઓ સાયકલ લઈને નીકળ્યા. तो रात्रि के समय में फिर यहां हमने थोड़े दिन साइकिल वाली एक्सरसाइज करी। શરૂઆતમાં થોડો સમય આમ એકાદ બે મિનિટ હેન્ડલ હરખું કરવું પડે, બાકી પછી તો હું ને મારી હારે મારા એકાદ બે છોકરાઓ આ સંકુલમાં સાયકલ ઉપર શ્રીહરિની પરિક્રમા કરી ઘણા દિવસ. आप भूल नहीं सकते, एक बार सीख लो। लेकिन पुस्तक पढ़ लेना अलग चीज है और फिर सीखना, तो ये सुन लेना अलग बात है। थियरी तो समझ में आ जाएगी, लेकिन अनुभूति का क्या? महापुरुष संश्रय। इसलिए किसी महापुरुष की शरण में जाना आवश्यक, साधन भजन करना आवश्यक। मैंने कई बार वो पहले पुरानी कथाओं में ये दृष्टांत मैं देता था कि वो, अ, एक, एक भाई के बैग को पुराने ज़माने की, बाप दादा के ज़माने की, अ, ट्रंक, ट्रंक बोलते थे उसको, धातु की, मेटल की ट्रंक होती थी। आज सूटकेस लेकर के आप घूमते हो, उस ज़माने में ट्रंक में પતરાની મેટલ, પોતાનું એનું જ વજન બહુ, तो उसमें बहुत सारी चीजें भरी थी और ताला लगा हुआ था। बाप दादा के समय की बात, बहुत सालों से वैसे ही पड़ी थी। तो एक बार माँ बाप चले गए और ऊपर सफाई कर रहे थे। ખબર છે ને, અડધા અડધા ઓલામાં આમ મેડી જેવું હોય ને ઘણી વાર ત્યાં ઉપર સામાન પડ્યો રહેતો હોય બધો. तो वहां सफाई कर रहे थे, उसमें ये बक्सा देखा।
कोई एक चीज थी जिसके भी वो मिल नहीं रही थी, तो सोचा कि शायद इसमें हो, हमने सुना है कि वो थी हमारे घर में, सास जी भी कहती थी, ये बरसों से नहीं खुला है, ये खोल के देखते हैं शायद वो चीज इसमें मिल जाए। तो ताला लगा हुआ था, अब इसकी चाबी, अब इतने वर्षों पुराने तो चाबी तो पता नहीं था कहाँ है इसकी। तो चाबियां जितनी घर में थी सब लाए और लगाने की कोशिश की वो भैया ने, पति ने, तो कोई चाबी तो अंदर जाए ही नहीं। चाबियों का गुच्छा पूरा रहता है ना, पुराने ज़माने में तो वो था, तो कोई चाबी तो अंदर जाए ही नहीं, कोई चाबी जाए तो पूरा घूमे नहीं, फंस जाए अंदर, कोई चाबी जाए और पूरा चक्कर मार करके निकल जाए, રેઢા ઘરમાંથી કૂતરું આંટો મારીને વયું જાય એમ, कहीं छुए ही नहीं। तो ताला खुल नहीं रहा था। तो एक गुच्छा दूसरा गुच्छा, એક જુડો બીજો જુડો ભેગા કરીને બધી એણે ટ્રાય કરી લીધી, તાળું ન ખુલ્યું. પછી પાછી પત્ની કે તમે હટો, મુझे करने दो, let me try. उस आदमी ने कहा कि इसमें से किसी चाबी से ये ताला नहीं खुल रहा है, नहीं खुलेगा। पत्नी ने कहा कि आप हटो, मुझे करने दो। पत्नी ने पूरा ट्राई किया, एक एक चाबी लगाने की कोशिश की, लेकिन ताला नहीं खुला। अंत में पत्नी भी पसीने से नहाई हुई बेचारी अपना पल्लों से पसीना पोंछती हुई बोली, इन चाबियों से ये ताला नहीं खुलेगा। और अब मजे की बात सुनो, बाद में पति ने जरा कहा कि तुम हटो तो ये कौन कंपनी का ताला है, जरा मुझे देखने दो। तो ताला हाथ में लिया यूं, और बंद ताला है, यूं लिया और उसके पीछे यूं करने के लिए थोड़ा हिलाया, हिलाया तो ताला खुल गया, खुला ही था, केवल यूं अंदर फंस गई थी वो, खुला ही हुआ था। तब चला पता कि ओहो, इतने समय से मेहनत कर रहे थे। तो बाद में पता चलता है कि हम तो मुक्त ही हैं, बंधन हमको कहां है। नित्य शुद्ध बुद्ध मुक्त आत्मा को बंधन हो नहीं सकता।
लेकिन उस बंधन का अनुभव होता है। वो जो ग्रंथि भले मृषा है और उसके चलते इतना परेशान होता है जीव, इतना दुखी होता है, लेकिन फिर किसी महापुरुष की शरण में जाता है और उसके मुक्त स्वरूप का जब उसको बोध होता है, ये बोध गौतम बुद्ध को कितना ये करना पड़ा, तब कोई एक समय आया कि एक पेड़ के नीचे बोध हो गया। और वो जो तिथि होती है ना, वो बड़ी महत्वपूर्ण होती है। સાક્ષાત્કારની તિથિ પછી મના મનાવે બધા अनुयायियों। ये दिन बड़ा महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि आत्मा का स्वरूप बंधन और मुक्ति ये दोनों से विलक्षण। तो सर्व वेदांत सारम यत् ब्रह्मात्मैकत्व लक्षणम वस्तु अद्वितीयम तन्निष्ठम कैवल्यैक प्रयोजनम, यही प्रयोजन है। तो श्री विदुर जी मैत्रेय जी के आश्रम में पहुंचे। अब विदुर स्वयं धर्म है, साक्षात यम। हमने देखा था ना बीच में कथा में कि सबको दंड देने वाले को दंड देने वाले महात्मा, साक्षात यम मांडव्य ऋषि के शाप से, व्यास जी के माध्यम से, दासी के उदर से विदुर के रूप में प्रकट हुए हैं। सौ वर्ष के बाद वो शूद्रत्व से मुक्त हो गए और तीर्थ यात्रा करते करते वे श्री गंगा जी के तट पर पहुंचे और वहां हरिद्वार क्षेत्र में श्री मैत्रेय जी के आश्रम में पहुंचते हैं। ऋषि मैत्रेय ने स्वागत किया है। हम लोग चर्चा करते हैं ना कि वो गत्वा, नत्वा, दत्वा, ये तीन करके हमें ये अनुभव करना है। गत्वा, ऐसे महापुरुष के पास जाएं, उनकी शरण में जाएं। ये गंगा के तट पर गए, ગત્વા। આપણા ઘરમાં આવે ને નળ, એ નદીઓ નહીં, नल आपके घर में आ सकता है, लेकिन नदी के पास आपको जाना पड़ेगा, स्नान करना है तो। नदी की भांति बहने वाले एकदम निर्मल, पावनता, शीतलता, निर्मलता अपने में लिए हुए जो महापुरुष हैं उनके पास जाएं, गत्वा नत्वा उन्हें नमन करें, यानी अपना अहंकार छोड़े। अपने बैठने के लिए जिस तरह से आसन है उसी तरह से ज्ञान के बैठने के लिए भी एक आसन बिछाना पड़ेगा। उस आसन का नाम है विनम्रता, विनय। नम्रता की गादी पर ज्ञान विराजित होता है। दीनता के सिंहासन पर भक्ति महारानी विराजित होती है, क्योंकि वो महारानी है ना, तो सिंहासन भक्ति महारानी, ऐसी महारानी है, भगवान भी उसके वश में है। देखो, मुक्ति भी जहां जिसकी दासी बन गई हो, ऐसी महारानी भक्ति देवी। भगवान भी भक्ति सूत्रोपनद्ध, भक्ति सूत्र से बंधे हुए हैं। तो दीनता उसका सिंहासन है, भगवान उसके पति है, भगवान का नाम भक्ति का प्राण है, भगवान में विश्वास भक्ति का श्वासोच्छ्वास है। विश्वास ही भक्ति का श्वास। श्वास न रहे तो जीवन कैसे टिके, विश्वास न हो तो भक्ति कैसे रहे, नहीं टिक सकती। बिनु विश्वास भक्ति नहीं। समर्पण भक्ति के हाथ के कंगन है, सदाचरण भक्ति के चरण के नुपुर है, और संयम भक्ति रूपी महारानी के करधनी है। કંદોરો જૂના જમાનામાં બહેનો કંદોરા પહેરતી, કરધની. હવે લગભગ લગભગ જોવા મળે હવે કે લગ્નમાં જોવા મળે છે કે નહીં? કંદોરા પહેરતી, આમ જોડા અહીંયા ખોસીને ફરતી બહેનો. પોલીસ જેમ રિવોલ્વર લઈને ફરતા હોય ને ઇન્સ્પેક્ટર સાહેબ, એનો વટ પડે એમ બહેનો એ ચાવીના જોડા આમ ખોસીને ફરતી ને એમ વટ પડતો. હવે મોબાઈલમાંથી હાથ છૂટો થાય તો ક્યાં?
છોકરાને રમાડવાને બદલે છોકરાના હાથમાં મોબાઈલ પકડાવી દે છે અને પછી છોકરા મોબાઈલની હારે એવા એને મૈત્રી થઈ જાય. માવુને પણ નિરાત, એ પોતાની ટીવી સિરિયલ ફેવરેટ હોય એ જોવામાં, છોકરા મોબાઈલની હારે રમવા. तो पुराने जमाने में वो रहता था। तो करधनी है कटिभाग का आभूषण, क्या संयम, जहां भक्ति है वहां से। वाच काछ मन निश्चल राखे, इसलिए नरसिंह मेहता गाता है, वाच काछ मन निश्चल राखे। रसनेन्द्रिय और जननेन्द्रिय का संयम सबसे कठिन है। इसलिए वो दशम स्कंद में भी हम चर्चा करेंगे, भगवान श्री कृष्ण की लीलाओं में पहले वरुण विजय और फिर रासलीला में काम पर विजय। वाच काछ मन निश्चल राखे, धन धन जननी तेनी रे, वैष्णव जन तो तेने रे कहिए, जे पीड़ पराई जाने रे, पर दुखे उपकार करे तोय, पर दुखे उपकार करे तोय, मन अभिमान न आणे रे, वैष्णव जन तो तेने रे कहिए। तो दीनता भक्ति महारानी का सिंहासन है और विनम्रता ज्ञान का आसन है। नत्वा नमन करें। तद्विद्धि प्रणिपातेन प्रणिपातेन परिप्रश्नेन सेवया उपदेक्षन्ति ते ज्ञानम ज्ञानिनस्तत्वदर्शिनः। गीता में भगवान श्री कृष्ण समझाते हैं। प्रणिपातेन, प्रणिपात, चलो प्रणिपात का उसका व्याकरण की दृष्टि से अर्थ करो। हम्म। भरत भाई। हम्म। हम्म।
प्रणिपात। दंडवत जैसे ही बात हुई, हाँ। जैसे दंड गिरता है उसी तरह सदगुरु के चरण में गिर जाना, प्रणिपात। तद्विद्धि प्रणिपातेन परिप्रश्नेन सेवया। પ્રશ્ન કરને સે પહેલે પ્રણામ. ઘણા તો પ્રશ્ન પૂછવા આવે તો ઓલા પોલીસે રિમાન્ડમાં લીધા હોય ને પછી પ્રશ્ન કરતા હોય ને પોલીસ, બોલ કેટલા જણા હતા તમે, તારી યાર બીજું કોણ કોણ હતું, अपने સાથીઓ का નામ બતા, એવી રીતે પ્રશ્ન કરતા. तो जहां जिज्ञासा है, प्रणिपात गत्वा नत्वा। और याद रहे, पत्थर की मूर्ति को झुकना सरल है, किसी ऐसे जीवंत जागृत सदगुरु के चरण में माथा झुकाना। अहंकार हमारा झुके, और जहां आपका अहंकार झुके ऐसा महापुरुष या ऐसा स्थान। इसलिए आश्रमों में कहीं तुम्हारे अहंकार को पुष्ट करने वाली प्रवृत्ति हो तो आश्रम में मत जाना। आज प्राय ये हो जाता है कि आश्रमों में भी तुम्हारे अहंकार को पुष्ट करने वाली बात हो जाती है। अहंकार को पुष्ट करने के लिए थोड़ी जाते हैं आश्रम में। सदगुरु तुम्हारा नाम लेकर पुचकारे, बुलावे, सबको कुछ बतावे, ये उसकी सदगुरु की कृपा, उसका आशीर्वाद है। लेकिन वो करने में भी सदगुरु का खुद का कोई स्वार्थ नहीं होना चाहिए, तुमसे कोई अपेक्षा नहीं होना, तुमसे प्यार के प्रति और तुम जो कर रहे हो तुम्हारे समर्पण के प्रति प्रसन्न होकर के वो कुछ सहजता से कहे, वो उसका प्यार है। लेकिन कभी कभी हमारे अंदर अहंकार हो तो हम મારું નામ ન લીધું, બધાનું નામ લીધું, મારું નામ ન લીધું, ખોટું લાગી જાય. संसार में तुम्हारे अहंकार को चारा देने वाले, पुष्ट करने वाले और फिर तुमसे निकलवाने वाले, उगलवाने वाले, निकलवाने के उगलवाने वाले बहुत मिल जाएंगे। लेकिन जहां जाने के बाद तुम्हारा अहंकार पुष्ट न हो, तुम्हारा अहंकार धीरे धीरे नष्ट हो, झुके। हाँ, आश्रम से बाहर निकलो तो वो अहंकार वाला कपड़ा पहन लो जरूर, लेकिन वो स्वस्थ अहंकार होगा।
वो, वो वाला अहंकार कैसा होगा पता है? जो तुमको संसार की समस्याओं के सामने दीन न बनने दे, न दैन्यम न पलायनम, जो तुम्हें गौरव के साथ जीना सिखावे। हम्म। अस अभिमान जाही जनि भोरे, अस अभिमान जाही जनि भोरे, मैं सेवक रघुपति पति मोरे, मैं सेवक रघुपति पति मोरे। ये वाला अहंकार ऐसे वैसे थोड़ी हम हैं। राम जैसा हमारा स्वामी है और हम श्री राम के सेवक हैं। એક યુનિફોર્મ પહેરી લે હવાલદારનો, ત્યાં તો એને રોબ તમે જુઓ, એનો રૂઆબ, હે, હાથમાં ખાલી દંડો જ હોય તોય આપણે નહીં હાથમ આઠમના મેળામાં રૂઆબ જુઓ તમે એનો. એક યુનિફોર્મ પહેર્યો ને હાથમાં દંડ હોય, તો જે ભગવાનનો થયો હોય ને ઈ વાળો યુનિફોર્મ પહેર્યો હોય અને હાથમાં સંયમનો દંડ હોય तो ये कहीं थोड़ो गांचो जाए। लेकिन वो स्वस्थ अहंकार है, वो बीमार वाला नहीं जो तुमको पतन की ओर ले जाए। जिसका अहंकार गुरु के चरण में गिर पड़ा है। हम ऐसा, ऐसा करते हैं ना, ऐसे महापुरुषों के पास जाते हैं कोई चीज लेकर के और फिर कहते हैं इसको जरा हाथ लगा दीजिए ना, ये प्लीज ब्लेस दिस। તો ઉપરણાને આપણે બ્લેસ કરાવી પછી લઈ જઈએ. આપણે મૂર્તિને પણ બ્લેસ ઓલી કરાવી, પ્રાણ પ્રતિષ્ઠિત કરી એમના હાથથી ને લઈ જઈએ. આપ इसको हाथ लगा दो, आपके, अ, आशीर्वाद के रूप में हम पहुंचा देंगे उनको, हाथ लगा दो। प्रासादिक हो गई चीज। गुरु के चरण में गिर पड़ा अहंकार भी फिर प्रासादिक हो जाता है। वो तुम्हारा कल्याण करेगा कि मेरे अहंकार को आप छू लो, नहीं तो अहंकार बहुत उपद्रव करता है।
अ, तो सिया जोशी, उनका, उनकी यह जिज्ञासा है, सत्संग में हम सुनते हैं कि अहंकार बुरा होता है और व्यवहार में ईगो के वजह से बहुत सारे प्रॉब्लम्स क्रिएट होते हैं, बहुत सारे प्रॉब्लम्स क्रिएट होते हुए हम देखते हैं, पता भी चलता है कि Ego है, तो उस अहंकार से हमें कैसे बचना चाहिए, यह उनकी जिज्ञासा है।
हाँ, सही है। पहली बात, जैसे बहन सिया ने कहा है कि पता भी चलता है कि Ego है, लेकिन फिर भी कभी-कभी छुटकारा नहीं हो पाता। देखो, अहंकार को आंख होती है, अहंकार अंधा नहीं होता, मोह अंधा होता है। इसलिए मोह तो आदमी को अंधा बना देता है, अहंकारी को प्राय पता होता है कि मैं अहंकार कर रहा हूं, ये मेरा Ego है। तो सही कहा है उन्होंने कि पता होता है, फिर भी हम अहंकार पर विजय प्राप्त नहीं कर पाते और अहंकार बहुत ज़्यादा सब कुछ तहस नहस कर देता है। बाद में हम भी पछताते हैं कि ये जरा ठीक नहीं हुआ। और जिनका सत्संग नहीं है, सत्संग के साथ कोई संबंध नहीं है, वो तो पछताते भी नहीं है। पछताते वो हैं जिनका थोड़ा भी संबंध है सत्संग के साथ, जिनको स्वदोष दर्शन का थोड़ा अभ्यास बना है जिनका, तो वो कभी आवेश में गलती कर भी देते हैं तो तुरंत अपनी गलती देख भी लेते हैं, संभल भी जाते हैं और फिर उसमें सुधार लाने की चेष्टा करते हैं। मुझे याद आ रहा है वृंदावन के प्रज्ञाचक्षु परम संत पूज्य स्वामी शरणानंद जी महाराज का एक सूत्र। आप में से कई लोग जानते ही होंगे कि पूज्य शरणानंद जी महाराज एक बड़े अनूठे अद्भुत महापुरुष रहे वृंदावन के, और वे इतने सटीक और सूत्रात्मक बोलते थे, और वे कभी गीता या पुराण या धर्मशास्त्र को कभी कोट नहीं किया उन्होंने, लेकिन उनकी बातों को कहीं ना कहीं धर्मशास्त्र और इतिहास, पुराण, गीता इत्यादि का समर्थन कहीं ना कहीं से रहता ही था। इस तरह की सटीक बातें स्वामी जी की रहा करती थी।
तो वो कहने से पहले मैं पूज्य डोंगरे जी महाराज से एक जो बात बार बार कथा में मैंने भी सुनी है, आप लोगों ने भी श्रवण किया होगा, उसका स्मरण कर लूं। वे कहते थे कि कथा स्वदोष दर्शन के लिए है। और फिर वो थोड़ा एकदम विनोद वाले स्वर में भी महाराज श्री बताते थे कि कथा में कोई अच्छी अच्छी बात आती थी, आती है तो लोग कभी-कभी सुनते हुए अपने पर लागू करते कि मैं बिल्कुल ऐसा ही हूँ। और जब कोई दोष वाली बात आए तो उनको लगता था ये मेरे पड़ोसी पे लागू होता है। तो दोष हम दूसरों के देखते हैं और अपने में हमें गुण दिखाई पड़ता है। जबकि सत्संग क्या कहता है कि दोष अपने देखो और औरों में आप अच्छाई को देखो। साधु पुरुष वही है। अब देखो ऐसे भजन भी है, मौसम कौन कुटिल खल कामी, जिन तनु दियो ताहि बिसरायो, ऐसो नमक हरामी, मौसम कौन कुटिल खल कामी। तो अपने दोषों को देखें और औरों के सद्गुणों को देखें, औरों की अच्छाई को देखें। थोड़ी बहुत देखो अच्छाई बुराई तो सब में है, लेकिन हमारी दृष्टि अगले की बुराई पर है कि अगले की अच्छाई पर, यह महत्वपूर्ण बात है। हम यदि गुणग्राही हैं, अगले की अच्छाई को देखते हैं, तो एक तो उसके प्रति सद्भाव हमारा बनेगा और बना रहेगा, और दूसरी बात कि हम गुणग्राही होंगे तो उससे कुछ अच्छी बात हमको भी सीखने को मिलेगी। और दोष ही देखते रहेंगे दूसरों में तो उससे द्वेष होता है, और ये द्वेष अपना भी नुकसान करता है। और वही दोष यदि हम अपने में देखें, अपने में जो दोष है, अपने में जो बुराई है, अपने में जो कमी है, सत्संग के चलते यदि ये दृष्टि मिल जाए तो हमें अपने दोषों को देखने से एक दीनता का भाव होता है और ये लगता है कि भाई ये मैं क्या कर रहा हूं, ये मेरे लिए ठीक नहीं है। तो पूज्य स्वामी शरणानंद जी महाराज का सूत्र अब बता दूं। वे कहते थे सत्संग क्या है? बोले जाने हुए असत का त्याग। जब तक वो असत, जब तक वो बुराइयां मेरे में है और मुझे उसका ज्ञान नहीं है, देखने में नहीं आई, तब तक यदि वो बुराई मुझ में पड़ी रहे तो बात समझ में भी आती है। लेकिन जब मुझे पता चल जाए सत्संग के माध्यम से कि मेरे में ये बुराई है, ये कमी है, ये मेरे वीक पॉइंट है,
तो फिर उस जानी हुई बुराइयों के त्याग में ही सत्संग की सार्थकता है। वरना बार बार हम कथा सुनते रहें, वो केवल सात्विक मनोरंजन बन जाए। सात्विक मनोरंजन तो होगा ही, बुध विश्राम सकल जन रंजनी है कथा, लेकिन वो केवल सात्विक मनोरंजन बन करके रह जाए ये बात नहीं। सत्संग की सार्थकता उसमें है कि सत्संग के द्वारा मुझे जो अपने भीतर की बुराई का ज्ञान होता है, मैं उस बुराई से निजात पाऊं। तो जाने हुए असत का त्याग सत्संग है, ऐसा स्वामी शरणानंद जी महाराज कहते थे। भक्ति मार्ग की दृष्टि से कहूं तो वैसे अहंकार वो अंतःकरण चतुष्टय के अंतर्गत आता है, लेकिन यहां वो प्राउड के अर्थ में नहीं है, घमंड के अर्थ में नहीं है। वो मन, बुद्धि, चित्त, अहंकार, तो सेल्फ कॉन्शियसनेस है, मैं हूं, ये जो भाव है। और कथा में हम लोग चर्चा करते रहते हैं कि मैं और हूं एकाक्षरी, इन दो शब्दों के बीच में ही हमारा पूरा संसार है कि मैं मनुष्य हूं, मैं पुरुष हूं, मैं स्त्री हूं, मैं सुखी हूं, मैं दुखी हूं, मैं अमेरिकन हूं, मैं इंडियन हूं, है ना, मैं गुजराती हूं, मैं मारवाड़ी हूं, मैं पंजाबी हूं, मैं हिंदू हूं। तो मैं और हूं एकाक्षरी, इन दो शब्दों के बीच में हमारा पूरा संसार है। तो ये मैं हूं इस भाव से ही फिर वो जब विकृत हो जाता है, वरना देखो अहंकार के देव शिव है, अहंकार शिव बुद्धि अज मन शशि चित्त महान, मनुज रूप सचराचर रूप राम भगवान। रामचरितमानस कहता है अहंकार के देव शिव है, मन के देव चंद्रमा है, मन शशि चित्त महान, और चित्त के देव नारायण है, और बुद्धि के देव बुद्धि अज ब्रह्मा है। तो वो अहंकार हमारा जो है वो यदि भगवान शिव के प्रति समर्पित न हो तो ये अहंकार विकृत बन करके घमंड में परिणत हो सकता है। अ, शायद इसके पूर्व वाले, हम्म, अ, जिज्ञासा सत्रों में शायद किसी प्रश्न के उत्तर में ये चर्चा हुई है, ऐसा मुझे थोड़ा स्मरण है कि, हम्म, अ,
प्रत्येक दुर्गुण को जीतने के लिए एक सद्गुण है, लेकिन सद्गुणों से भी सावधान रहना चाहिए, नहीं तो क्या होता है कि वे सारे सद्गुण मिल करके एक बहुत बड़े दुर्गुण को जन्म देते हैं, जिसका नाम है अहंकार। मैं लोभी नहीं हूं, मैं उदार हूं, मैं दानी हूं, अच्छी बात है कि लोभ नहीं है, मैं उदारतापूर्वक दान कर रहा हूं, लेकिन यदि मैं सावधान नहीं रहा तो मेरी उस अच्छाई से एक बुराई पैदा हो, होगी, और वो ये है कि मेरे जैसा दानी कोई नहीं, मेरे जैसा ज्ञानी कोई नहीं, मेरे जैसा त्यागी कोई नहीं, मेरे जैसा तपस्वी कोई नहीं। अब ये सारी बातें अच्छी है, तपस, तपस्या है, त्याग है, ज्ञान है, है ना। कभी-कभी तो ये कि अच्छाई का भी हमको अभिमान हो जाता है और अपनी सरलता का अभिमान हो जाता है, मेरे जैसा सीधा आदमी आपको दूसरा कोई मिलेगा नहीं, तो सरलता का भी अभिमान हो जाता है। तो सद्गुण हमारे में आवे ये तो अच्छी बात है, लेकिन फिर भी सावधानी तो बरतनी होगी, नहीं तो वो सारे सद्गुण मिलकर के एक बहुत बड़े दुर्गुण को जन्म देंगे, जिसका नाम है अहंकार। त्याग का अहंकार, ज्ञान का अहंकार। हम्म, तो इसलिए रामचरितमानस में, अ, वो जो, अ, कुंभकर्ण है वो अहंकार का प्रतीक है, रावण मोह का प्रतीक है, मेघनाद काम का प्रतीक है। वो रामचरितमानस के सभी पात्रों का आध्यात्मिक अर्थ भी गोस्वामी तुलसीदास जी ने अपने साहित्य में समझाया ही है। मोह दशमौली तदभ्रात अहंकार पाकारिजित काम विश्राम हारी। ये जो दशमौली रावण है वो मोह का प्रतीक है, और, अ, उसका भ्रात यानी कुंभकर्ण वो अहंकार है, पाकारिजित इंद्रजित जो मेघनाद है वो, अ, काम है, आदि आदि सारे इस तरह से अन्य पात्रों के भी आध्यात्मिक अर्थ गोस्वामी तुलसीदास जी ने अपने अन्य साहित्य में स्पष्ट किए हैं। तो देखो, अ, कुंभकर्ण जब लड़ता है तो किस तरह से लड़ता है उसका रामचरितमानस में वर्णन है कि जब बानर और भालू आए कुंभकर्ण के साथ लड़ने, और याद रहे ये बानर और भालू देवता हैं, देवता ये सब रूप लेकर के आए हैं प्रभु श्री राम की सेना में। देवता माने सद्गुण, तो ये सद्गुणों का प्रतीक है। तो जब वो आए लड़ने तो कुंभकर्ण उसके साथ किस तरह से लड़ता है, बोले उनको पकड़ पकड़ करके, अ, इतना बड़ा भारी भरकम शरीर, नाथ भूधराकार शरीरा कुंभकर्ण आवतरण धीरा, एक में ही तो कितने सारे बंदर और भालू को पकड़ लेता था, और कोटि कोटि कपि धरी धरी खाही, तुलसीदास जी ने लिखा है कि इस तरह से कोटि कोटि वानर को वो पकड़ पकड़ करके खा रहा था। तो इसका मतलब यही है कि अहंकार इसी तरह सद्गुणों को खा जाता है। और मजे की बात यह है कि सद्गुणों को खा करके अहंकार और पुष्ट होता है, सद्गुणों से ही पुष्ट होता है। और उसको जैसा शुरुआत में हमने बताया कि अहंकार को आंख है, उसको पता है कि अहंकार, लेकिन वो अपने अहंकार को प्रामाणिक मानता है। वो कहता है मैं ज्ञानी हूं तो कह रहा हूं ज्ञानी हूं, कोई ऐसे ही थोड़ी कह रहे हैं, भैया पंडित हैं, बहुत शास्त्रों का अध्ययन किए हैं, ज्ञानी है तो कह रहे हैं ज्ञानी है, त्यागी है तो कह रहे हैं कि त्यागी है, तपस्वी है, इतनी कठिन तपस्या की है तो कह रहे हैं तपस्वी है, कोई ऐसे ही हवा में थोड़ी बात करना है। तो वो अपने अहंकार को प्रामाणिक समझने लगता है, वो सबसे बड़ा खतरा है। और जब आप रोग को ही स्वास्थ्य समझ लें, फिर आपके स्वस्थ होने का कोई उपाय नहीं। पहले रोग को रोग के रूप में देखना चाहिए और स्वीकार करना चाहिए कि मैं बीमार हूं, तो फिर उसके इलाज की बात आती है। लेकिन जो सद्गुणों का अभिमानी अपने अभिमान को ही प्रामाणिक समझने लगे, तो उसको पता है कि मैं अहंकार कर, कर रहा हूं, और फिर भी वो उसको सही मान रहा है, बुराई को बुराई के रूप में नहीं देख रहा है, उसको वो प्रामाणिक मान रहा है। भैया आप छूटने की तो तब इच्छा करेंगे जब आप जहां रह रहे हैं वो कैद खाना है, ये पहले कबूल करें। अब कारागार को ही जो गृह मान ले, हम्म, जेल को ही जो अपना घर समझ ले, वो तो छूटने की कभी इच्छा नहीं करेगा। तो ये बात है। तो बिल्कुल अहंकार उसके आंखें हैं, उसको पता है, लेकिन सत्संग के अभाव में, इसलिए फिर से कहूं, केवल सद्गुणी बनना, केवल अच्छे बनना, ये अच्छा है लेकिन पर्याप्त नहीं है। उसके साथ साथ सत्संग का सातत्य बहुत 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 जरूरी है, नहीं तो अच्छाई का भी अभिमान आएगा और वो अभिमान ले डूबेगा। वो प्रसिद्ध भजन है, गर्व कियो सोई नर हार्यो, सिया राम जी से गर्व कियो सोई नर हार्यो। गर्व कियो रत्नाकर सागरे, तो नीर खारो करी डार्यो, सिया राम जी से गर्व कियो सोई नर हार्यो। तो सत्संग के सातत्य की उसके लिए बहुत जरूरत है। अब आप सोचो, श्रीमद् भागवत में महात्म्य में आ, हम ये सुनते हैं
कि एक बार सनक सनंदन सनातन सनत कुमार वे विचरण करते हुए बद्रिकाश्रम में आए। क्यों आए? बोले सत्संगार्थम समायाता, सत्संग के लिए आए। सनत कुमार जैसे परमहंस परम ज्ञानी मुक्त पुरुषों को भी यदि सत्संग की खोज रहती है, सत्संग की आवश्यकता महसूस होती है, तो हम संसारियों के लिए तो सत्संग अनिवार्य है। इसलिए बार बार गोस्वामी तुलसीदास जी करही सदा सत्संग। इसलिए व्यास भगवान सदा सेव्या सदा सेव्या श्रीमद् भागवती कथा रिपीटेडली कह रहे हैं। तो एक तो सत्संग से अपने अंदर के दुर्गुण, अपने अंदर की बुराइयां हमें देखने समझने को मिलती है, और वो देख लें समझ ले तो उसका फिर परिणाम ये निकलना चाहिए कि हम उन जानी हुई बुराइयों से निजात पाएं, उसे छोड़ें। उसके लिए जो हम प्रयास करते हैं वही साधना है। साधना का अर्थ केवल माला जपना नहीं है, साधना का अर्थ केवल पूजा पाठ नहीं है। जानी हुई बुराइयों से फिर निजात पाने के लिए ये सब हम कर रहे हैं। तो सत्संग तब सार्थक होता है। क्या है सत्संग? फिर से पूज्य शरणानंद जी महाराज का ये सूत्र याद करें हम लोग, जाने हुए असत का त्याग, वो सत्संग है। तो वो वाले घमंड को छोड़ें और फिर वो जो अहंकार है, अहम, उसको भक्ति मार्ग की दृष्टि से हम अपने इष्ट देव को और या अपने सदगुरु के प्रति, और इष्ट देव सदगुरु वैसे एक ही है, गुरु गोविंद एक दुग्धा को दूर भेद, उनके प्रति हम अपने अहंकार को समर्पित कर दें तो क्या हो जाता है? वो केवल अहम नहीं रहता, फिर वो दासो हम हो जाता है। अहम रहता है लेकिन उसको दास बना दिया गया, दासो हम। और ज्ञानी क्या करता है? सो हम, उस परब्रह्म से ऐक्य अनुभव करता है कि मैं वही हूं। और भक्ति मार्ग में दासो हम वाली बात है। तो प्रभु के प्रति समर्पित रहें, अपने सदगुरु संत के प्रति समर्पित रहें, ताकि वो अहंकार दास बन करके प्रभु के और सदगुरु के शरण में रहे तो उपद्रव नहीं करेगा, उल्टे ठाकुर जी और अपने सदगुरु की सेवा में रहेगा। बहुत अच्छा प्रश्न है।
आशा करता हूँ बहन सिया कि थोड़ा बहुत समाधान तुम्हें प्राप्त हुआ होगा। जय श्री कृष्ण।
सूरत कतार गांव से हमारे साथ रेखा जी सुरेश भाई पांडव जुड़ गए हैं। उनका प्रश्न है कि गुरुदेव, मेरा प्रश्न है कि भगवान का भजन करते करते, संतों महात्माओं के सत्संग सुनते सुनते, शास्त्रों का अध्ययन करते करते एक वक्त ऐसा आता है कि हमारी सर्वत्र ब्रह्म दृष्टि हो जाती है। सिया राममय सब जग जानी, ये भाव भीतर से प्रकट हो जाता है। किंतु कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारे सामने कोई विपरीत आचरण वाला व्यक्ति, दुर्जन व्यक्ति आता है, कोई और अनपेक्षित व्यवहार करने वाला व्यक्ति मिलता है, तब वासुदेव सर्वम इति ये वाला भाव स्थिर नहीं रहता। सर्वदा समभाव बना रहे, उसके लिए हमें क्या करना चाहिए, यह गुरुदेव कृपया करके बताएं।
बहन रेखा पांडव, शुनि चैव स्वपाके च पंडिता समदर्शिनः। सर्वम खलु इदं ब्रह्म वासुदेव सर्वम, ये तो हकीकत है। तो चाहे कुत्ता हो चाहे चांडाल हो, कोई भी हो, पंडिता समदर्शिनः, जो पंडित है, जो ज्ञानी है, वो समदर्शी होता है। तो समदर्शिनः कहा है, समवर्तिनः नहीं कहा। व्यवहार में आपको भेद करना पड़ता है। गाय को आप हाथ में पकड़ करके रोटी खिला सकते हैं। गाय में जो परमात्मा है वही परमात्मा बाघ में, शेर में भी है, और उसको इस तरह से आप खिलाने जाओ तो हो सकता है कि वो आपको ही खा जाए। इसलिए समवर्ती न नहीं, वो विवेक बुद्धि के अनुसार हमें व्यवहार करना होता है। लेकिन अपने मन का संतुलन न बिगड़े, हमारा विवेक निरंतर जागृत रहे और वास्तव में सब कुछ ब्रह्म स्वरूप ही है, ये हमारी दृष्टि बनी रहे और हम अपनी समता में स्थित रहे, ये तो करना चाहिए, लेकिन अपनी समता में स्थित रह करके व्यवहार करना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, एक माता या शत्रु मित्र की बात छोड़ो, अपने ही दोनों पुत्रों को भोजन करा रही है। एक छोटा लड़का है जो अभी स्कूल में पढ़ता है, एक बड़ा लड़का है सबसे बड़ा और सबसे छोटा, दोनों बैठे हैं भोजन के लिए। तो सबसे बड़ा लड़का मजदूरी करने जाता है। जब दोनों भोजन करने बैठे तो बड़े लड़के की थाली में माता ने आठ रोटी रख दी और छोटे वाले की थाली में दो रोटी रख दी। तो ये क्रियाभेद है लेकिन भावभेद नहीं है।
यदि छोटे वाले बच्चे की थाली में आठ रोटी रख देती तो वो जूठी छोड़ करके, क्योंकि उसकी इतनी भूख नहीं, उसकी इतनी ज़रूरत नहीं, जबकि बड़ा वाला लड़का मजदूरी कर रहा है, उसको भूख भी ज़्यादा लगती है, उसके शरीर को ज़्यादा पोषण चाहिए, शक्ति चाहिए। तो बड़े वाले की थाली में छः या आठ रोटी रख देना और छोटे वाले लड़के की थाली में दो रोटी रख देना, उसको भूख है, छोटे वाला मांगेगा तो तीसरा ही जरूर रोटी खिलाएगी माँ, बल्कि आग्रह करेगी लाला एक और ले ले। लेकिन ये क्रिया भेद तो है, लेकिन भाव भेद नहीं है। तो हमारा भाव बिल्कुल यही होना चाहिए कि सब कुछ सर्वम विष्णुमयम जगत, लेकिन आ, व्यवहार में विवेक पूर्वक जो भेद करना जरूरी होता है वो करते हुए, विवेक पूर्वक वो करते हुए और अपने भाव को दृढ़ बनाते हुए कि अंत में तो सब परमात्मा ही है, ये करते हुए व्यवहार करना चाहिए। नारायण।